दोस्तों आईपीएल 2025 में एक ऐसी भी Team है जिससे हर एक Team डरेगी, एकदम खौफ पैदा हो जाएगा उसके सामने खेलते समय। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं मुंबई इंडियंस की। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि रजनीश भाई कितनी ज़्यादा हाइप बना रहे हो, मुंबई इंडियंस तो ऐसी कोई Team है नहीं। तो भैया सुन लो, बैटिंग में और बॉलिंग में दोनों में एकदम बैलेंस Team है। बॉलिंग में आ जाओगे तुम सोचोगे अगर ये अच्छा बॉलर है इसको झेल लेंगे तो अगले को पीट लेंगे, लेकिन मुंबई में तुम किसको पीटने जाओगे? बुमराह से बचोगे, बुमराह से बचोगे तो बोल्ट से नहीं बचोगे, बोल्ट से बचोगे तो दीपकchahar से नहीं बचोगे। उसके बाद स्पिनर में आपके आ, मिचेल सेंटनर आ जाएंगे और नमन धीर भी अच्छा करते हैं। तो इनकी बॉलिंग बहुत स्ट्रांग है। जो इनके तीन हैं बीबीसी, बोल्ट, बुमराह और चहर, बहुत खतरनाक साबित होंगे, अच्छे से अच्छी बैटिंग लाइनअप की हवा टाइट करने वाले हैं। और भैया बैटिंग में चले जाओ, बैटिंग में Rohit Sharma, विल जैक अगर ओपनिंग आएंगे तो तबाही मचा देंगे। उसके बाद आएगा सूर्यकुमार यादव। भैया तुम सोचोगे रोहित को आउट कर लिया, विल जैक को आउट कर लिया, आप तो एकदम टेंशन फ्री हो गए। लेकिन भैया आएगा सूर्यकुमार यादव। सूर्यकुमार यादव के बाद जानते हो कौन आएगा? तिलक वर्मा। देखा है ना अभी साउथ अफ्रीका के सामने कहर बरपा दिया तिलक वर्मा में ने। उसके बाद आएंगे अपने hardik Pandiya, कुंफू पांड्या, जो कि नो लुक शॉट के लिए भी अब फेमस हो चुके हैं, उनको नो लुक पांड्या भी कहा जाता है। बैटिंग लाइनअप देख रहे हो ना, Rohit Sharma, डब्ल्यू जैक, सूर्यकुमार यादव, फिर तिलक वर्मा, फिर hardik Pandiya, है कि नहीं। उसके बाद रायल रिकल्टन आएगा, साउथ अफ्रीका का ओपनर है, विकेट कीपरिंग विकेट कीपरिंग करेगा रायल रिकल्टन। उसके बाद आपके नमन धीर भी ऑलराउंडर है, मिचेल सेंटनर भी ऑलराउंडर है। मतलब बैटिंग की गहराई आप देखो तो जो इनकी प्लेइंग 11 होगी वो कुछ इस प्रकार मैंने बनाई है और काफी खतरनाक लग रही है। Rohit Sharma, विल जैक, मतलब ओपनिंग जोड़ी Rohit Sharma विल जैक की रहेगी। उसके बाद सूर्यकुमार यादव 3 नंबर पे खेलते हुए नजर आएंगे। फिर आ जाएंगे तिलक वर्मा। ये इधर उधर हो सकता है, हो सकता है तिलक 3 पे आ जाएं, सूर्या 4 पे आए, या हो सकता है सूर्या 3 पे आए, तिलक 4 पे आए। ये तो डिपेंड करता है Team का मैनेजमेंट क्या सोचता है, कैप्टन क्या सोचता है। Rohit Sharma, Will Jack, Suryakumar Yadav, Tilak Varma, इसके बाद भाई साहब आएगा अपना hardik Pandiya, फिर आएंगे रायल रिकल्टन, इसके बाद में आपके नमन धीर आ जाएंगे, फिर मिचेल सेंटनर आ जाएंगे। उसके बाद इनकी तेज गेंदबाजी शुरू होती है। जी हाँ, उसके बाद आएंगे jasprit bumrah, बूम बूम बुमराह, जिनसे पूरा देश खौफ खाता है। उसके बाद आएंगे ट्रेंट बोल्ट। भैया पावर प्ले में ट्रेंट बोल्ट भी विकेट उखाड़ता है और jasprit bumrah को कहीं भी गेंदबाजी करा दो, जब भी विकेट की जरूरत होती है बुमराह आ जाते हैं। उसके बाद दीपकchahar, भाई ये भी स्विंग किंग है, एकदम भुवनेश्वर कुमार जैसा ही गेंदबाज है। मतलब भुवनेश्वर के, के भी पीछे भागे थे ये लोग।
बट वो नहीं मिल पाया तो दीपक चहर को ले लिया। ये खतरनाक प्लेइंग इलेवन जब मैदान पे उतरेगी ना तो हाहाकार मचा के रख देगी, सामने वाले टीमों के अंदर दहशत पैदा हो जाएगी। आप लोगों को क्या लगता है, क्या ये प्लेइंग इलेवन सबसे खतरनाक है पूरे आईपीएल की या नहीं? आप लोग कमेंट में बताइए। और मैं इस टीम को पांच में से देता हूं साढ़े चार स्टार, जीरो पॉइंट पांच की कमी मैं दे रहा हूं क्योंकि यहां पर सेंटनर और नमन धीर की जगह कोई अच्छे ऑलराउंडर ले सकते थे। बाकी की टीम बहुत बैलेंस है, आधा स्टार इसी का कटा है। आप लोग बताइए कमेंट।